नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं Advocate Aditya यूट्यूब चैनल। चर्चा जजमेंट्स की प्रोग्राम का ये मैं उनतीसवां पार्ट बना रहा हूँ और अपने इस प्रोग्राम में मैं आपको हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो भी मैट्रिमोनियल केस से संबंधित जजमेंट्स आते हैं, जो आप लोगों के केस के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, उन्हीं के बारे में बताता हूँ कि अगर आप लोगों का वैसा ही सेम मामला होगा तो आप इन जजमेंट्स को अपने केस में लगा सके और फ़ायदा ले सके। आज के वीडियो में इस जजमेंट के जरिए मैं आज आपको एक ऐसे कानून के बारे में बताने वाला हूं जो पतियों के लिए जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपकी पत्नी के साथ आपका केस चल रहा है और ऐसे में आपको इस कानून की जानकारी नहीं होगी और आप इस कानून के चक्कर में फंस जाते हैं तो ऐसे में आपको कई साल बेवजह ही जेल में गुजारने पड़ सकते हैं। तो ऐसे में आपको इस कानून की जानकारी होना बेहद ज़रूरी है, जिस कानून के बारे में इस जजमेंट के जरिए मैं आपको बताऊँगा। तो ये जजमेंट के साथ साथ जिस कानून के बारे में मैं आपको बताऊंगा वो कानून आप लोगों के लिए जानना बेहद जरूरी है। तो ऐसे में ये वीडियो पूरा देखिएगा, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है ये। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के जिस जजमेंट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं वो भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अंठानवे ए व तीन सौ चार बी में बेल यानी जमानत से संबंधित है। ये जजमेंट इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा आया है। ये judgement Fariyad versus state of UP के केस में आया है। इस केस में कुछ ऐसा मामला होता है कि शादी के एक वर्ष के भीतर ही पत्नी आत्महत्या कर लेती है फांसी लगा के, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में डॉक्टर ये बताते हैं कि जो पत्नी की डेथ हुई है वो फांसी लगने से दम घुटने की वजह से हुई है। इसके बाद जो पत्नी का भाई होता है वो पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करता है और इस कंप्लेन के आधार पे पति, उसकी माता और दो बहनों के ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अंठानवे ए, तीन सौ चार बी, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छह में FIR दर्ज हो जाता है। उसके बाद सब अरेस्ट हो जाते हैं। FIR दर्ज हो जाने के बाद पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है। उसके बाद चार्जशीट लगाती है। चार्जशीट में से पति को छोड़ के बाकी सबका नाम केस से बाहर निकाल दिया गया होता है, यानी आरोप पत्र सिर्फ पति के लिए ही कोर्ट में पेश किया जाता है। उसके बाद जो पति होता है वो सेशन कोर्ट में बेल एप्लीकेशन लगाता है, वहां से उसके बेल एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। उसके बाद जो पति होता है वो हाई कोर्ट में बेल एप्लीकेशन लगाता है। हाई कोर्ट में बेल एप्लीकेशन लगा देने के बाद पति के वकील की तरफ से ये तर्क दिया जाता है कि शादी के सात वर्ष के भीतर ही पत्नी की अस्वाभाविक स्थिति में मौत हो गई है, इसी की वजह से सिर्फ पति को फंसा दिया गया है, पति ने इस प्रकार का कोई अपराध नहीं किया है। उसके बाद पति के वकील की तरफ से हाई कोर्ट में ये तर्क दिया जाता है कि पत्नी का जो डेथ हुआ है वो शादी के सात वर्ष के भीतर ही हो गया है और सिर्फ इसी वजह से पति को फंसा दिया गया है। पति ने इस प्रकार का कोई अपराध नहीं किया है, ना ही पत्नी से कभी दहेज की मांग की है और जब पत्नी की डेथ हुई है तो उसके शरीर पे कहीं भी चोट का निशान नहीं आया है। पत्नी कुछ गलतियां करती थी और जब उसकी गलतियां पकड़ी गई, ऐसे में उसे डर हो गया कि अब सबको ये बात पता लग जाएगी और उसकी बेइज्जती होगी।
सिर्फ इसी वजह से उसने आत्महत्या कर लिया है, इसमें पति का कोई हाथ नहीं है, पत्नी ने स्वयं आत्महत्या किया है, पति ने किसी प्रकार का उसके ऊपर दबाव नहीं बनाया है, ना ही उसे आत्महत्या करने के लिए प्रेरित किया है, पति निर्दोष है और इसके आधार पे उसे जमानत दे दी जाए। उसके बाद जो मृत पत्नी होती है उसके वकील की तरफ से इस जमानत एप्लीकेशन का विरोध किया जाता है, जिसमें मृत पत्नी के वकील की तरफ से ये कहा जाता है कि जो पत्नी की मृत्यु हुई है वो अस्वाभाविक स्थिति में हुई है और मृत्यु का कारण भी अस्पष्ट है, तो ऐसे में इस जमानत एप्लीकेशन को खारिज कर दिया जाए। के बाद दोनों पक्षों की सुनने के बाद हाईकोर्ट ये कहता है कि पति के पास कोई जमानत का आधार नहीं बनता है, ऐसे में उसे जमानत देना सही नहीं होगा और पति के बेल एप्लीकेशन को हाईकोर्ट खारिज कर देता है। उसके बाद फिर से बेल एप्लीकेशन पति की तरफ से लगाया जाता है, यानी हाईकोर्ट में ही सेकेंड बेल डाला जाता है, उस बेल एप्लीकेशन को भी हाईकोर्ट के द्वारा खारिज ही कर दिया जाता है। उसके बाद पति लगभग तीन साल से अधिक समय तक जेल में ही रहता है और उसके बाद तीसरी बार हाईकोर्ट में ही बेल एप्लीकेशन लगाया जाता है, यानी हाईकोर्ट में ही थर्ड बेल एप्लीकेशन लगाया जाता है, जिसमें पति के वकील की तरफ से ये तर्क दिया जाता है कि जो पति है वो तीन साल से अधिक समय तक जेल में रह चुका है और साथ ही साथ जिस पत्नी की मृत्यु हुई है उसके शरीर पे कहीं चोट के निशान नहीं है, सिर्फ उसके गले पे ही फांसी फंदा लटकने का निशान है, इसके अलावा कहीं चोट का नहीं निशान है, ना ही ये बात कहीं आई है कि उससे दहेज मांगा गया है, मारपीट किया गया है। इन सब आधारों पे पति को बेल दे दिया जाए। उसके बाद हाई कोर्ट कहता है कि जो पति है वो तीन साल से अधिक समय से जेल में है और साथ ही साथ जो पत्नी है जिसकी मृत्यु हुई है सिर्फ उसके गले पे ही निशान है, शरीर पे कहीं चोट के निशान नहीं है, इसके आधार पे पति का जमानत का आधार बनता है और इसके आधार पे पति को जमानत दिया जा सकता है। और थर्ड बेल एप्लीकेशन को हाई कोर्ट एक्सेप्ट करता है और तीन साल से अधिक समय तक जेल में रहने के बाद पति को जमानत मिल पाती है। अब देखिए, इस जजमेंट से आपको ये चीज सीख लेनी है कि अगर आपकी पत्नी के साथ आपका कोई केस चल रहा है, ऐसे में आपकी पत्नी समझौता करके आपके साथ रहने को तैयार हो जाती है, लेकिन मान लीजिए अगर साथ रहने को तैयार हो जाती है और अस्वाभाविक स्थिति में आपकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद शादी के सात साल के भीतर ही जैसे पत्नी जहर खा लेती है, छत से कूद जाती है, फांसी लगा लेती है, तो ऐसे में आप फंस सकती हैं, आपके ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी लग सकती है। यानी यदि शादी के सात वर्ष के भीतर ही अगर आपकी पत्नी का अस्वाभाविक स्थिति में मौत हो जाती है, वो फांसी लगा लेती है, छत से कूद जाती है या किसी प्रकार से कोई आत्महत्या कर लेती है, तो ऐसे में आप फंस सकती हैं, आपके ऊपर भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी भी लग सकती है। अब आप ऐसा सोच रहे होंगे कि सिर्फ समझौता वाले मामलों में ही ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं है। अगर शादी हुआ है, शादी के सात वर्ष के भीतर ही पत्नी आत्महत्या कर लेती है और स्वाभाविक स्थिति में उसकी मौत हो जाती है, भले से ही समझौता हुआ हो या ना हुआ हो, केस चल रहा हो या ना चल रहा हो, ऐसी स्थिति में भी आप फंस सकती हैं और ऐसे में भी आप जेल जा सकती हैं, आपको जमानत करानी पड़ेगी और ऐसे में कई वर्षों तक आपको जेल में भी गुजारना पड़ सकता है। तो इन सब चीज़ों से आपको बेहद सतर्क रहना है। अगर शादी के सात वर्ष के भीतर आपकी पत्नी का अस्वाभाविक स्थिति में मौत हो जाता है तो ऐसे में आप फंस सकते हैं, आप जेल जा सकते हैं और काफ़ी बड़ी दिक्कत में पड़ सकती हैं। तो इन सब चीज़ों का आपको बेहद ध्यान रखना है और सतर्क रहना है। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। जिस जजमेंट के बारे में मैंने आपको बताया उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके इस जजमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं।